आदिन्न दाना विर्मनी सिख्खाप दंस्मादियामी भिक्कू और रिशी में क्या अंतर होता है? आपने ये दो नाम बहुत सुने होंगे भिक्कू या भिक्कूनी या रिशी जो रिशी में आधा शे होता है और शटकून वाला जो शे होता है ये पाली के नहीं है सबसे पहले आप ये देखें कि एक जगे पाली में आती है जिसको इसी पत्तन मिगदाय बोलते हैं यानि जो बनारस का वारनसी का या जो आज का समय कासी है उसका जो सबसे पुराना नाम है वो है इसी पत्तन मिगदाय यानि कि इसी पत्तन का मतलब होता है जो पाटन होता है या जिसको बोलते हैं बंदरगाहा आज के समय में तो जो जैसे आपने सुना होगा कि पत्तन का मतलब हारबर होता है तो जहाँ पर जिस नदी के तट पर सबसे ज़्यादा इसी उतरते थे रहते थे उसको इसी पत्तन बोलते हैं यानि ऐसा तट ऐसा बंदरगा जहाँ पर अधिक से अधिक इसी उतरते हैं इसलिए उसको इसी पत्तन मिगदाय बोलते थे इसी पाली का पुराना नाम है आख से नहीं देख सकता यानि कि जैसे मन की अवस्था है या जो सरीर में तरंगे चलती है जो सरीर में होता रहता है जो सरीर के और मन के बीच में होता रहता है जो उसको समझता है उसको जानता है उसको देखना सुरू करता है उसको समझने की कोसिस करता है उसको इसी बोलते ह ये बुद्ध से पुराना है मगर पाली का ही नाम है इसलिए इसी पत्न बोला जाता है और इसी में जो सबसे ज़्यादा स्रेष्ट होता है यानि कि अपने सरीर को देखने में जो सबसे ज़्यादा अच्छा ऐसा व्यक्ति साधक हो या साधना करने वाला हो या व्यक्ति हो या महिला हो उसको पाली के हिसाब से इसी वर बोलते हैं इसी वर का मतलब है कि अपने सरीर को देखने वाला उस पे अन्वेशन करने वाला, investigate करने वाला उसकी जानकारी रखने वाला सबसे अच्छा व्यक्ती तो वो इसी वर हो गया इसी वर दरसल बुद्ध को बुला जाता है क्योंकि बुद्ध अपने सरीर को देखने में सबसे ज़्यादा माहिड थे सम्यक सम्थे सम्मा सम्थे यानि complete थे और पूरे थे उन्होंने अपने सरीर के एक-एक एक एक जो परमाणू होता है या जो अनू होता है वो तरंगों में कैसे चलता है ये इस इसी ने यानि जो सब से स्रेष्ट इसी जिसको बुद्ध बोला जाता है सम्यक्सम बुद्ध उन्होंने खो जाता इसी इसी वर को बाद में इसमें से सै हटा के शै किया गया और छोटे एकी जगे बड़ा इस्तमाल किया गया तो इसको इश्वर कर दिया यानि कि इसी वर ही इश्वर है और जो बड़ा इसी होता है यानि कि महा पाली के अंदर बड़े को महा बोलते हैं तो महा इसी को महरिशी बोला गया यानि महरिशी हो गया तो ये पाली से चले हुए जो जानकारी जो सब्द है मगर सबसे खास बात ये है कि बुद्ध ने इसी नहीं कहा अपने जो डिसिपल्स थे या जो अनुयाई थे जो सिस्से थे उनको भिक्कु या भिकुनी कहा बात में लोगों ने कहा कि भिक्कु से और भिक्कुनी से भिक्का बना के भिकारी बना दिया सब्द दरसल भिकारी जो सब्द है वो पाली का है नहीं मगर भिक्कू का जो मतलब है अर्थ है वो बड़ा उंचा है भिक्कू का मतलब होता है भिर्मन करते हुए या यानि की भम करते हुए सिख्खा को देना आपने भमर सुना होगा भमर माने भोरा होता है भमर माने भमर चक्र भी होता है भमर माने जो भामर पड़ती हैं, जो साधी में साथ चकल लगाते हैं, उसको भामर बोलते हैं, तो भम से बना हुआ है, भामर माने लट्टू भी होता है, यानि घूमते हुए, घूमते हुए, ब्रहमर करते हुए, सिख्छा देना, एजुकिसन देना, ये दो सब्दों से मिल पहिला हैं नारी हैं उनको भिक्कुनी कहा गया इसमें कहीं खाना मांगने की या या याचन करने वाली या जैसे आज के समय में कहते हैं भिकारी है या भिक्का मांगता है क्योंकि बुद्ध के जाने के बाद जब भिक्कु और भिक्कुनी भी चले गए भारत से मार दिये पुराने रुत्वे के आधार पे जो पुरानी उनकी साख बनी हुई थी उसके आधार पे लोग उनको खाना दे दे थे तो वो बिना एजुकरिशन की दिये बिना पढ़ाए ही खाना खाने लगे क्योंकि भगवान बुद्ध का ये नियन था कि जो भी भिक को भिर्मन करते हुए सिखा देगा पहले वो पढ़ाएगा या जो भिक को भिर्मन करते हुए घूमते हुए चलते हुए किसी को पढ़ाएगी सिखा देगी तो पहले पढ़ाएगी तब उसके बाद में अगर वो जो देगा खाने में वो ग्रहन करेगी, देता है तो ठीक है, नहीं देता है तो अगले घर, अगले घर, अगले घर, पांच घर से जादा नहीं, और इतना खाने से जादा नहीं खटा करना कि उस दिन की जरुद से जादा खाना आ जाए, और वो भी संग में खाना बापिस ले इस सद्ध को इस्तमाल नहीं किया क्योंकि उन्होंने जो डिसिपल्स बनाए उन्होंने जो अनुवियाई बनाए जो सिस्से बनाए वो सिस्से सारे ही एक अलग तरह का काम करते थे जो इसी है वो वेदनाओं को जानने का काम तो करते हैं यानि वो अन्वेशन का काम करते हैं, इन्वेस्टिकेसन का करते हैं, रिसर्च का करते हैं, सर्च का करते हैं मगर वो लोगों को एजुकेट करने का या लोगों को पढ़ाने का काम नहीं करते उनके गुरुकुल या उनके सेंटर होते हैं आपने महां जाके पढ़ना है तो आप पढ़ लीजिए मगर वो भर्मन करते हुए सिखा नहीं देंगे आपके दरवाजे पर नहीं आएंगे पढ़ाने के लिए बेसिकल ये बहुत बड़ा एक अंतर है इसलिए भग्नवान बुद्ध के किसी भी फिलोस्पी के अंदर किसी भी बात के अंदर इसी सब्द नहीं होता और इसी को संसकायत भासा में बाद में शे जोड़कर और आधा रह जोड़कर जबकि पाली के अंदर ना शे है ना शटकोन वाला शे है ना आधा रह है तो इसलिए पाली में इसको बाद में फिर रिशी किया गया और इसी वर को इश्वर किया गया इसलिए जो इश्वर है जो इसी वर है वो बुद्ध के लिए इस्तमाल होता है और अधिकतर जो वाक्य आप सुरेंगे इस्वर की मर्जी है इस्वर ऐसा करेंगे इस्वर वैसा करेंगे ये उनी लड़ने डोगों के लिए हैं जो अन्वेशन करते थे, जो जानते थे, बाद में लोगों ने इसको और ज्यादा मनगरंद करके और चमतकार के रूप में जोड़ दिया, कि इस वर कोई ऐसा व्यक्ति बना दिया कि वो चमतका जानता है सारी पावर जानता है सारी ताकर जानता है और वो कुछ भी कर सकता है हाला कि ऐसा आज तक कोई उधारण किसी ने भी बताया नहीं किसी ने भी देखा नहीं किसी ने भी जरन नहीं और किसी ने भी इस वर को आज तक दर्सन किया नहीं दो लोग एक लोग दुनिया में ऐसा कोई नहीं है पूरी दुनिया में जिस इस वर को गौड कहा जाता है या गौड के नाम से बदल दिया गया है उसको किसी ने देखा हो मगर इसी इसी वर और विक्कू और विक्डूई ये सब लोगों ने देखे हैं ये आज भी होते हैं धन्यवाद तंग शे नंग